उत्तर प्रदेश में बाबा की सरकार में इस कदर गुंडागर्दी बढ़ गया है कि एक निर्दलीय प्रत्याशी को उसकी औकात दिखाते हुए धक्के मारकर नामांकन परिसर से बाहर निकाला जा रहा है। जरा सा ये क्लिप सुन लीजिए। तो आपने सुना किस तरीके से एक अधिकारी, एक जातिवादी गुंडा एक निर्दलीय प्रत्याशी को धक्के मारकर बाहर निकाल रहा है, उसे औकात दिखा रहा है। और ये हुआ है सब कुछ उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में, जहां डबल इंजन की सरकार, जहां रामराज्य की बात की जाती है। नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं national dastak. जी हाँ, कौशाम्बी से एक निर्दलीय प्रत्याशी जो है उन्होंने अपना नामांकन दर्ज किया और नामांकन दर्ज करते हुए उन्हें वहां से बाहर निकाल दिया गया। उनका नाम जिसने निकाला सत्येंद्र तिवारी है, अधिकारी है। और इस सत्येंद्र तिवारी के दिमाग पर जाति का नशा, इस सत्येंद्र तिवारी के दिमाग पर पावर का नशा इस कदर छाया हुआ है कि वो इंसान को इंसान नहीं समझता। इनसे पूछना यह है कि क्या अगर कोई प्रत्याशी स्कॉर्पियो, थार कार और तमाम बड़ी गाड़ियों से और काफिला लेकर आएगा तभी उसे प्रत्याशी समझा जाएगा? कोई साइकिल से या पैदल चलकर आता है जिसके पास इलेक्टोरल बॉन्ड के पैसे नहीं है, तो क्या वो प्रत्याशी नहीं समझा जाएगा और उसे उसकी औकात दिखाई जाएगी? या फिर ऊंची जातियों के लोग होंगे उन्हें ही प्रत्याशी समझा जाएगा? कोई दलित शोषित वर्ग का कोई व्यक्ति अगर चुनाव लड़ना चाहता है और वो निर्दलीय पर्चा भरना चाहता है, नामांकन करना चाहता है, तो क्या उसे उसकी औकात दिखाई जाएगी? और पुलिस का काम क्या है? न्याय व्यवस्था को सुसज्जित करना, न्याय व्यवस्था को कायम अच्छे तरीके से उसकी सुचारू रूप से चालन करना, ना कि किसी व्यक्ति को उसकी औकात दिखाना और किसी प्रत्याशी को उसकी औकात दिखाकर उन्हें बाहर निकालना। उसके बाद से आपको बता दें, उत्तर प्रदेश की जो पुलिस है उसकी तरफ से भी सफाई दी गई, लेकिन उसकी जो सफाई किसी काम नहीं आई और सोशल मीडिया पर लोगों ने जमकर लताड़ लगा दी और लगातार मांग कर रहे कि जो सत्येंद्र तिवारी, जो जातिवादी गुंडा है, पावर के नशे में जो है दंगा कर रहा है, दंगाई मूड में है, उससे जो है गिरफ्तार करके उसकी जो औकात है वो दिखाई जाए, वो भी कानूनन तरीके से उसे बताई जाए कि एक इंसान के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए और एक पुलिस वालों का काम क्या होता है, किस तरीके से उन्हें क्या व्यवहार करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इसे संविधान पढ़ाया जाए जिसमें सब कुछ बताया गया है कि किसको क्या करना है और किसकी कितनी औकात है। ये सत्येंद्र तिवारी को पढ़ाने की जरूरत है और कानूनी शिकंजा जो है इस पर कसने की जरूरत है। और लगातार लोग मांग कर रहे हैं इसकी गिरफ्तारी हो, क्योंकि इसके दिमाग पर जिस तरीके से गुंडागर्दी चढ़ा हुआ है वो जो है समाज के लिए घातक है। और ऐसे लोग जो हैं वो बताते हैं कि किस तरीके से समाज में दलितों का, पिछड़ों का किस तरीके से शोषण किया जाता है और दबा कर रखा जाता है, और ये डर जो है वो दिखा रहा है। कौशाम्बी से जिस तरीके से तस्वीर आई है निकलकर, वो जो है बेहद दुखद और शर्मनाक है और इसीलिए लोगों ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। और लगातार सोशल मीडिया पर एक ही मांग चल रही है, वो है सत्येंद्र तिवारी की गिरफ्तारी। सोशल मीडिया एक्स प्लेटफॉर्म पर जीवन अहिरवाल एरवाल लिखते हैं, उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी से निर्दलीय दलित प्रत्याशी छोटू चमार जी के बाद बदमाश सीओ सत्येंद्र तिवारी ने जिस प्रकार से अभद्रपूर्ण व्यवहार किया और धक्के मारकर बेइज्जत किया, यह बेहद ही शर्मनाक और असहनीय है। हम लोगों की क्या औकात है, इसी बात की तो लड़ाई है। अरेस्ट सत्येंद्र तिवारी। वहीं एक और यूजर ने लिखा है, तुम्हारी औकात है, चल बाहर। कौशाम्बी के निर्दलीय प्रत्याशी छेदू जी के साथ सीओ सदर सत्येंद्र तिवारी की अभद्रता देखिए। नॉमिनेशन कर लौट रहे छेदू जी को सीओ सत्येंद्र तिवारी ने धक्का दिया और उनकी औकात बताई। वहीं एक और यूजर ने लिखा है, संविधान ने चुनाव लड़ने का हक सबको दिया है, यह हक भाजपा आपसे छीनना चाहती है। छेदू जी के साथ हुई यह अभद्रता न केवल सामाजिक न्याय के खिलाफ है बल्कि भारतीय कानून के खिलाफ भी। जनता के सामने औकात तो इन्हें दिखाना है। वही एक और यूजर ने लिखा है, क्या एक गरीब व्यक्ति चुनाव नहीं लड़ सकता क्या? इस बदतमीजी, बुद्धिहीन और घमंडी पुलिस वाले को जेल में डाला जाना चाहिए और नौकरी से तुरंत बर्खास्त किया जाए। एक गरीब व्यक्ति का चुनाव लड़ना कहां से गुनाह हो गया? देखिए एक पुलिस अफसर कैसे एससी वर्ग के से आने वाले प्रत्याशी को हड़काते हुए नजर आ रहा है और कह रहा है, चलिए निकलिए, तुम्हारी औकात है अंदर जाने की। ऐसे ही सामंती सोच के सवर्ण के कारण दो समाज असंतोष फैला हुआ है। माही भारतीय लिखती हैं, जातिवाद इस कदर हावी हो रहा है कि यूपी में कौशाम्बी में एक दलित निर्दलीय उम्मीदवार नामांकन करने पहुंचा, लेकिन एक स्थानीय पुलिस अधिकारी सीओ सत्येंद्र तिवारी ने जिस प्रकार से अभद्रतापूर्ण व्यवहार कर धक्के मारकर बेइज्जत किया, वो बहुत ही शर्मनाक है। मनराज मीना लिखते हैं, यूपी के कौशाम्बी में निर्दलीय प्रत्याशी छेदू जी के सीओ सत्येंद्र तिवारी ने जिस प्रकार से अभद्रतापूर्ण व्यवहार किया और धक्के मारकर बेइज्जत किया, यह बेहद शर्मनाक और असहनीय है। गौरव यादव लिखते हैं, छेदू को बोलना चाहिए था कि इसी औकात की तो लड़ाई लड़ने आए हैं। हंसराज मीना लिखते हैं, उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में निर्दलीय प्रत्याशी छेदू जी को बदमाश सीओ सत्येंद्र तिवारी ने जिस प्रकार से अभद्रतापूर्ण व्यवहार किया और धक्के मारकर बेइज्जत किया, यह बेहद शर्मनाक और असहनीय है। हम लोगों की क्या औकात है, इसी बात की तो लड़ाई है। वहीं दिलीप मंडल लिखते हैं, भारतीय संविधान और लोकतंत्र माननीय छेदू को चुनाव लड़ने को उतना ही अधिकार देता है जितना नरेंद्र मोदी या राहुल गांधी को। इस पुलिस अधिकारी को संविधान और कानून की जानकारी नहीं है, इसने गलत धक्का मुक्की की है, गिरफ्तारी हो। ये भारतीय संविधान और लोकतंत्र की शान है, ये भारत के राजा हैं, ये चुनाव लड़ सकते हैं, ये बहुत जरूरी है। इससे लोकतंत्र में लोगों को भरोसा कायम रहता है। इनके साथ बुरा व्यवहार और धक्का मुक्की करना अपराध है। अरेस्ट सत्येंद्र तिवारी। यशपाल मेघवांशी ने लिखा है, जातिवाद इस कदर हावी हो रहा है कि यूपी के कौशाम्बी में एक दलित निर्दलीय उम्मीदवार नामांकन करने पहुंचा था, लेकिन एक स्थानीय पुलिस अधिकारी सीओ सत्येंद्र तिवारी ने जिस प्रकार से अभद्रपूर्ण व्यवहार और धक्के मारकर बेइज्जत किया, बेहद शर्मनाक है। वहीं हंसराज मीना ने आगे लिखा है, कौशाम्बी के निर्दलीय दलित प्रत्याशी छेदू जी के साथ अभद्रतापूर्ण व्यवहार करने वाला मनुवादी बदतमीज अधिकारी सत्येंद्र तिवारी को तत्काल प्रभाव से सस्पेंड किया जाए एवं SC/ST act के तहत कड़ी कार्रवाई की जाए। ट्राइबल आर्मी ने लिखा है, कौशाम्बी के निर्दलीय दलित प्रत्याशी छेदू जी के पास इलेक्टोरल बॉन्ड का पैसा नहीं है, लेकिन लोकतंत्र और संविधान में उनका गहरा विश्वास है। सभी चुनाव में हिस्सा लेते हैं, बर्तन बेचने के साथ अपना प्रचार प्रसार भी स्वयं ही करते हैं। जय भीम। यही एक और यूजर ने लिखा है, तिवारी यह अपनी औकात के लिए ही तो लड़ रहे हैं, इनकी औकात जैसे ही सामने आएगी तुम्हारी औकात इनके पैरों में आ जाएगी। यही डर तुम्हें सताता है और तुम इसीलिए इनकी औकात तक जाने से रोकने में जुटे हो। बात औकात की है तो जब तुम्हें यह गरीब तुम्हारी औकात भी दिखा देगा। अमरिंदर पटेल बाहुबली लिखते हैं, चेंदू जी को पलट कर बोलना था कि हाँ मेरी औकात है और ये औकात मुझे बाबा साहब का संविधान देता है। तो इस तरीके से तमाम लोगों ने उस पर प्रतिक्रिया दी है और बेहद शर्मनाक जो हरकत की गई है उस पर लोग कड़ी कार्रवाई की मांग कर रहे हैं, उनकी गिरफ्तारी की और सस्पेंशन की मांग कर रहे हैं। साथ ही SC/ST act लगाकर इन पर कड़ी कार्रवाई करने की मांग की जा रही है और मांग यही है कि इन्हें भी इनको औकात दिखाने की जरूरत है, क्योंकि ये इंसान को इंसान नहीं समझते। एक प्रत्याशी को, एक निर्दलीय प्रत्याशी को, क्योंकि वो गरीब है, क्योंकि वो SC समाज से आता है, इसलिए ये उसको उसकी औकात दिखा रहे हैं और बता रहे हैं कि आपकी औकात अंदर जाने की नहीं है, इसलिए इनको गिरफ्तार किया जाना चाहिए और उनको अच्छे से बिठाकर संविधान पढ़ाया जाना चाहिए और तमाम जो SC/ST act है वो सब इनको बताना चाहिए और साथ ही साथ इन्हें औकात, किसकी औकात कितनी है, ये सब कुछ इनको विस्तृत जानकारी देने की जरूरत है। और इसीलिए लोग कह रहे हैं कि इनकी सस्पेंशन की जाए, गिरफ्तारी की जाए, ताकि इन्हें पढ़ने लिखने का मौका थोड़ा ज्यादा मिल पाएगा। कौशाम्बी पुलिस ने इस पर क्या कुछ लिखा है, अपनी तरफ से सफाई जो दी है वो सुन लीजिए। लोकसभा सामान्य निर्वाचन 2024 का नामांकन करने के पश्चात निर्दलीय प्रत्याशी द्वारा नामांकन परिसर के 100 मीटर के दायरे में डुगडुगी बजाकर नारेबाजी की जा रही थी, जिससे असहज स्थिति उत्पन्न हो रही थी। आदर्श आचार संहिता के दृष्टिगत उन्हें कई बार मना किया गया, इसके बावजूद भी वो नहीं माने, जिस पर क्षेत्राधिकार मंजनपुर द्वारा उन्हें परिसर से बाहर निकाल दिया गया। चलो मान लिया कि वो नहीं मान रहे थे और आचार संहिता का पालन कर रहे थे, तो आपको किसने अधिकार दिया कि आप एक प्रत्याशी को उसकी औकात दिखाएंगे और जब आप बाहर निकालेंगे तो धक्के मारेंगे? ये तो कहीं भी आचार संहिता या किसी भी कानून में नहीं लिखा है कि औकात दिखाते हुए आप किसी को धक्के मारकर बाहर निकालेंगे। और आप सफाई में जो है लिखा जा रहा है कौशाम्बी पुलिस के तरफ से, ये सफाई जो है मंजूर नहीं होगी समाज की तरफ से, क्योंकि जो वीडियो में वीडियो झूठ नहीं बोलता और वीडियो में जिस तरीके से देख सकते हैं और वो सभी सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद सभी को पता चल गया है कि वहां पर क्या कुछ हुआ होगा और किस तरीके से पेश आया गया है उनके साथ, वो सब कुछ दिख रहा है। तो अब सफाई जो है वो काम नहीं आने वाली है। ट्राइबल आर्मी ने लिखा है, उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में निर्दलीय प्रत्याशी छेदू जी के साथ हुए अभद्रतापूर्ण दुर्व्यवहार जैसे गंभीर मुद्दे पर कौशाम्बी पुलिस की प्रतिक्रिया शर्मनाक है। हम इसकी कड़े शब्दों में निंदा करते हैं। पुलिस का यह बेहुदा तर्क समाज में आक्रोश पैदा करने वाला है। तो वही बात है कि पहले सीना जोरी की है और अब सफाई दे रहे हैं, और सफाई भी आचार संहिता की दे रहे हैं। कहाँ थी आचार संहिता जब तमाम बड़े नेता जब राम की पोस्टर लेकर घूमे जा रहे हैं, जहां पर जाति और धर्म के नाम पर वोट नहीं मांगना है, उस वक्त जाति और धर्म के नाम पर खूब वोटिंग की जो है अपील की जा रही है, तब आचार संहिता आपके कहाँ चले जाते हैं? उस वक्त आपसे पालन क्यों नहीं हो पाता है? क्या आचार संहिता को पालन करते समय औकात दिखाना की जरूरत थी? और सिर्फ गरीबों पर आचार संहिता का हवाला देते हुए आप लोग किसी भी तरीके से गुंडागर्दी करते हैं तो ये समाज को मंजूर नहीं होगा। और इसीलिए समाज जो है सीधे मांग कर रहा है सत्येंद्र तिवारी की गिरफ्तारी हो और इनका जो जातिवादी नशा जो है, इनका जो पावर का नशा इनके दिमाग पे जो चढ़ा हुआ है, वो इनका नशा उतारा जाए, क्योंकि नशा कोई भी हो बड़ा खतरनाक होता है और इसीलिए इनका नशा उतारना बेहद जरूरी है। इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।